नमस्कार, मैं दिति फौजर, आप देख रहे हैं हमारे साथ The Nagari News. Ayodhya में भव्य राम मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के बाद भारत से लेकर दुनिया के कई कोनों में बसे लोगों के मन में आनंद है, लेकिन पड़ोसी देश bangladesh में रहने वाले हिंदुओं की स्थिति कुछ अलग है। bangladesh में रहने वाले Hindu समुदाय के लोगों के मन में भय का माहौल बना हुआ है। पिछले दिनों चुनाव के दौरान bangladesh के कई हिस्सों में हुई हिंसक घटनाओं के बाद वहां का माहौल काफी बिगड़ गया है। राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा के बाद कई लोग अयोध्या में रामलला के दर्शन के लिए जाना चाहते हैं, लेकिन अपने घर परिवार को छोड़कर भारत जाने की हिम्मत उनमें नहीं है। Hindu परिवारों को कहना है कि हम भी दर्शन करना जाना चाहते हैं, लेकिन इसकी कोई गारंटी नहीं है कि जब तक दर्शन कर कर वापस लौटेंगे तो यहाँ के हालात सही मिलेंगे। उनका कहना है कि यहाँ हिंदुओं के घर जलाना और मंदिरों में तोड़-फोड़ करना कोई नई बात नहीं है। डाकेश्वरी मंदिर के महासचिव रमन मंडल का कहना था कि bangladesh में हिंदुओं की संख्या बहुत कम है, वहां रहते हुए लोगों को असुरक्षित महसूस होने लगा है। स्टूडेंट्स यूनियन कार्यकर्ता मेघ मलार बासु का कहना था कि कई कट्टरपंथी धमकियां दी जा रही हैं, अगर हम सत्ता में आए तो मंदिरों को तोड़कर वहां मस्जिद बना देंगे, लेकिन इस बार सरकार ने इस बात पर मौन बनाया हुआ है। रमन काली मंदिर बोर्ड के अध्यक्ष उत्पल शाह का कहना था कि जब प्राण प्रतिष्ठा समारोह चल रहा था तब मुस्लिमों ने यहाँ शोभ यात्रा निकालने पर रोक लगा दी। उसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि यहाँ काफी लोगों में डर बना हुआ है कि मंदिर या घर जला दिए जाएंगे उनके। शाह का कहना था कि bangladesh में जनता पार्टी हिंदुओं से सबसे ज्यादा नाराज है, उसके लिए Hindu मंदिर को तोड़ना आम बात है। शाह का कहना था कि भारत में इतना बड़ा मंदिर बना है, लेकिन एक bangladeshi hindu होने के नाते मैं एक मंदिर का अध्यक्ष होने के कारण मेरे मन में भी डर बना हुआ है। उनका कहना है कि अभी ये हाल है, अगर विपक्ष कट्टरपंथी सरकार सत्ता में आ गई तो यहाँ के लोगों का क्या होगा, ये बड़ा सवाल है यहाँ की जनता के लिए। आज के लिए बस इतना ही। ऐसे न्यूज अपडेट के लिए बने रहिए हमारे चैनल The Nagari News के साथ। धन्यवाद।